हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rishabh Gautam. I am the law of attraction coach and motivational speaker from ancient Indian meditation. मैं स्वागत करता हूं आप सबका आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज का वीडियो एक मेरा पर्सनल किस्सा है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है, मिस मत कीजिएगा। चलिए ज़्यादा चिट चैट नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा आपका। लास्ट वीडियो में जैसे मैंने बताया था triple one course programme, course कह लीजिए, मेंबरशिप कह लीजिए, बहुत अद्भुत अनोखा प्रोग्राम ये होने वाला है। बहुत लोगों के ईमेल्स भी आए हैं, कमेंट्स भी आई हैं, पर्सनल रिकमेंडेशन भी आई है कि सर हमें रिकमेंड ज़रूर करिएगा। लेकिन एक चीज़ आज रिवील करूंगा, जैसे मैंने बताया कि शायद अगले पंद्रह दिनों में ये लाइव हो जाएगा, अवेलेबल हो जाएगा। हर दिन कुछ ना कुछ रिवील करूंगा। तो आज जो चीज़ रिवील करने वाला हूं दोस्तों वो ये है कि इसमें मैं किसी भी इंसान को पसंद नहीं करने वाला हूं, ना ही मेरी टीम करने वाली है। मतलब कि ये जब कोर्स लाइव हो जाएगा तो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व के सिस्टम के ऊपर बेस होगा, यानी कि जो पहले आएगा, जो पहले इंटरेस्ट बताएगा भाई उसका नंबर लग जाएगा। इसमें मैं कोई पर्सनल इंसानों को या किसी स्टूडेंट को पिक नहीं करूंगा कि भाई आपको ये ज्वाइन करना है, आप ज्वाइन कर सकते हो, नहीं, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व। अब साथ ही साथ एक चीज़ और मैं इसमें ट्राई करने वाला हूँ, एक अपडेट है कि भाई प्री रजिस्ट्रेशन के लिए आ, सोच रहा हूँ मैं कि लॉकडाउन खुल जाए तो थोड़े आने वाले एक वीक में ये भी शुरुआत करूँ कि प्री रजिस्ट्रेशन कितने हैं, कितने लोग इंटरेस्टेड हैं, तो भाई कुछ सिस्टम हम करेंगे। क्योंकि राइट now मैं सिर्फ एक सौ ग्यारह लोगों के साथ इस कार्यक्रम की शुरुआत करना चाहता हूँ। और एक गारंटी है दोस्तों मेरे कि एक सौ ग्यारह का जो ये प्रोग्राम है बहुत अनोखा, बहुत अद्भुत होने वाला है, लाइफ चेंजिंग होने वाला है। तो बस ये छोटी अपडेट थी जो आज शेयर की है, कल फिर से कुछ शेयर करूंगा तो मिस मत कीजिएगा। अब बात करते हैं आज के वीडियो की। तो दोस्तों एक बात शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ, एक किस्सा शेयर करना चाहता हूँ जिसके अंदर आपको कुछ सिखाना भी चाहता हूँ। आपने सुना होगा वाइब्रेशनल कॉन्फ्लिक्ट जो सबकॉन्शियस माइंड में होता है कि जब आप किसी चीज़ को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो भाई उस टाइम पे कितना भी कर लो लेकिन वो आ नहीं पाती। क्यों नहीं आ पाती? बहुत आसान सा तरीका है। चलो आपने सब कुछ ट्राई कर लिया कि शायद वाइब्रेशन कॉन्फ्लिक्ट की वजह से कि आपकी वाइब्रेशन ट्यून अप नहीं है, यूनिवर्स तक नहीं पहुंच पा रही है, सामने वाले इंसान तक नहीं पहुंच पा रही है, या क्या ऐसी कोई चीज़ हो रही है जिसकी वजह से वो अटक जा रहा है। लेकिन क्या आप ये बिलीव करते हो कि वो तीन साल के बाद भी आपकी ज़िंदगी में आ सकती है? ज़रूर आ सकती है। तो मैं एक किस्सा शेयर कर रहा हूँ जो मेरे साथ हुआ था दोस्तों। आज से पाँच साल पहले जब मैं मेरे कॉलेज समय में था, कॉलेज के लास्ट समय में, तो उस समय में एक एक लड़की थी जो मुझे बहुत पसंद थी।
अब उस टाइम पे मैं law of attraction जानता था, लेकिन मैं प्रैक्टिस नहीं करता था। तो मैंने विजुअलाइजेशन किया, बहुत सारी चीज़ें की कि उस वो लड़की का मुझे फ़ोन आए और फ़ोन पे वो मुझसे बात कर रही है, बहुत सारी चीज़ें। अब हमारे बीच में कैसा था, क्रश वाली सिस्टम भी थी, वो भी मुझे पसंद करती थी, मैं भी पसंद करता था। बट बात ऐसी थी कि आज से पाँच साल पहले माहौल थोड़ा सा अलग था। उस टाइम पे व्हाट्सएप मोबाइल अवेलेबल नहीं थे, तो वो लड़की के पास तो मोबाइल ही नहीं था। तो लड़की ने मेरा मोबाइल नंबर जो था वो मेमोराइज़ कर लिया था, याद कर लिया था। उसने मुंह पे याद कर लिया कि मुझे भाई कभी होगा मैं तुम्हें मैसेज फ़ोन कर लूँगी। भाई ये सब सारी चीज़ें हो गई, बात ठीक है। आ, क्या हुआ दोस्तों फिर आ, हम दोनों के बीच में मतलब वो कहते हैं ना प्यार वाला इकरार समथिंग, कि मतलब हाँ एक दूसरे को पसंद करते हैं। क्योंकि कॉलेज का समय था, कॉलेज में जैसी चीज़ें होती हैं जो आपके साथ हुई है मेरे साथ भी हुई थी, तो बस वही सारी चीज़ें थी। अब नेक्स्ट डे बात बिगड़ गई। उसने कहा भाई ये वर्कआउट नहीं हो सकता, फैमिली की ये प्रॉब्लम परेशानी हो सकती है, ये है वगैरह वगैरह। मैंने कहा ओके ठीक है चलिए। अब मैं नेक्स्ट एक साल तक बहुत डेस्परेट मोड में चला गया था। I was very vulnerable, तो वो स्टेट बहुत बेकार था मेरे लिए, लेकिन still I was using law of attraction. और कहते हैं ना दोस्तों, वो जो फर्स्ट होता है, जो फीलिंग होती है पहली बार वाली, my god something like that मेरे साथ भी हो रहा था। अब वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। नाउ एक साल पहले की बात है जब मेरी शादी होने वाली थी। शादी होने के दो या तीन महीने पहले, जैसे मैं ऑलरेडी एक वीडियो में बता चुका था वो स्टोरी के बारे में, तो वो लड़की का मुझे फ़ोन कॉल आता है। अब दोस्तों वो पाँच साल पहले की बात थी जब उसने नंबर याद कर लिया था, उसी नंबर पे पाँच साल के बाद उसका कॉल आता है। और जो चीज़ मैं विजुलाइज करता था सेम वही एग्जैक्ट वही शब्द थे जब उसने मुझे फ़ोन किया, जब फ़ोन पे उसने मेरे साथ बातें की, सेम शब्द वही थे कि जब उसने मुझे छोड़ा था तो जब मैं सोचता था कि भाई उसका फ़ोन तो कैसा आना चाहिए, वो फ़ोन आएगा तो क्या शब्द बोलेगी। तो ये तीन साल के बाद, सॉरी तीन साल तो नहीं हो गए, टाइम ज़्यादा ही हो गया, नहीं लाइक पाँच दो हज़ार सोलह दोस्तों, टोटल चार साढ़े चार साल के बाद फ़ोन आया, जो मेरे लिए वाज लाइक, क्योंकि एक, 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 एक बात बताइए दोस्तों, वो टाइम पास हो गया, उसके बाद मेरी वाइफ आई, आ, हमारा बहुत बहुत बढ़िया था, मैं बहुत खुश हूँ मेरी वाइफ के साथ। एंड then three months, शादी के थ्री मंथ्स पहले उसका फ़ोन आना। तो दोस्तों जब ये चीज़ मेरे साथ हुई तो मैं इसलिए आज शेयर कर रहा हूँ क्योंकि इस टॉपिक के बारे में मैं लिख रहा हूँ दोस्तों। और एक अगर एक छोटी सी डिटेल और रिवील कर रहा हूँ दोस्तों, मैं मेरी बुक लिख रहा हूँ, अभी तो बहुत टाइम है आने में, लेकिन जब ये बुक आएगी दोस्तों चेंज कर देगी, पूरी फील्ड चेंज कर देगी law of attraction की। तो उसमें मैं ये इस चीज़ का जिक्र कर रहा था। तो मैंने मैंने दोस्तों ये इंसिडेंट जब मैं जब मेरे साथ हुआ तो मैंने एक चीज़ उसमें नोटिस की और फिर मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ इस चीज़ को अप्लाई करके देखा, टेस्ट करके देखा कि हाँ ये चीज़ काम करती है और शायद यही चीज़ है कि बहुत सारे लोगों को law of attraction में प्रॉब्लम होती है। दोस्तों पाँच साल पहले की जो सिचुएशन थी जहाँ पे मैं था और विजुलाइज कर रहा था, जहाँ पे वो इंसान था, तो वहाँ पे मैंने एक वीडियो में ऑलरेडी बताया था क्या होता है जब आप विजुलाइज करते हो, क्या होता है जब आप law of attraction use करते हो, सामने वाले इंसान के साथ क्या होता है। मैंने बताया था ना, ट्रायंगल क्रिएट होता है यूनिवर्स के बीच, उस इंसान के बीच और आपके बीच, जहाँ पे आपकी वाइब्रेशंस टकराती हैं, लड़ती हैं, कॉन्फ्लिक्ट जो खड़ा होता है। तो वो कॉन्फ्लिक्ट बहुत क्लियर था दोस्तों। अब पाँच साल खत्म हो गए थे, अब पाँच साल दोस्तों ख़त्म हो गए थे इस चीज़ को एंड सडनली वो चीज़ जब आती है तब मैं एक चीज़ सोचता हूँ कि दोस्तों जब कॉन्फ्लिक्ट आपका ख़त्म हो रहा होता है धीरे धीरे तो वो चीज़ आपके जीवन में आती है। उस टाइम पे मेरी दो गलती हुई थी जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपको फोकस आपको सुधारनी चाहिए। और मेरे लिए तो एक गलती नहीं है क्योंकि मैं तो बहुत खुश हूँ दोस्तों। अगर वो चीज़ नहीं होती तो आज मैं law of attraction coach नहीं होता, आपकी मदद नहीं कर रहा होता। जब दोस्तों वो आ, उसका फ़ोन आया, बातें बातें हुई, उस फ़ोन में उसने जो मुझे डिटेल बताई वो डिटेल आपको बताना चाहता हूँ। जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने वन ईयर तक इसे प्रैक्टिस की थी, फिर मैंने बंद कर दिया था मैंने, because उस टाइम पे कॉलेज जस्ट ख़त्म हुआ था, मैं भी बहुत सारा डिप्रेस्ड हो चुका था, मैं भी ऊपर आया था, तो उस टाइम के चलते मैंने वो सब बंद कर दिया। तो उसने बातों बातों में मुझे पता चला कि उसी टाइम पे एग्जैक्टली जब मैंने उस चीज़ को छोड़ा तो उसी टाइम पे वो जो लड़की, तो वो मुझसे बात करने के लिए रोज़ प्रयास करती थी कि मैं आऊँगी, मैं बात करूँगी करूँगी करूँगी, लेकिन वो नहीं कर पाती थी। एक बार उसने कांटेक्ट किया था वन ऑफ माय फ्रेंड, जो मेरा एक दोस्त था कॉलेज का, that she wants to talk with me. लेकिन मेरे, अब कहते हैं ना हम दोस्तों की बात करते हैं दोस्तों, दोस्त कैसे होते हैं, कमीने भी होते हैं। तो मेरा दोस्त वाज लाइक कि नहीं, तूने मेरे दोस्त का दिल तोड़ा है तो तुझसे तो बात नहीं करूंगा। मेरे दोस्त को जब मैंने कंफर्म किया ये बात कि क्या ये बात सच थी उस टाइम की, बिकॉज आई, मुझे अब उस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता था कि भाई तुम्हें क्या करना था। ये चीज़ जब मेरे साथ हुई तो मैं इस चीज़ के बारे में थोड़ा और डीपली रिसर्च करना चाहता था कि भाई हाँ क्या चीज़ का तथ्य है इसमें। तो दोस्तों उसने बताया कि हाँ ये बात सच थी। तो यहाँ पे एक गलती हो जाती है दोस्तों, कभी भी चीज़ों को छोड़ मत दीजिए। आप जब चीज़ें छोड़ देते हैं तो यूनिवर्स तो अपना काम कर ही रही है, वो आने ही वाली होती है आपके पास, लेकिन वो कहते हैं ना कि हम आने से पहले हिम्मत हार जाते हैं, आने से पहले छोड़ देते हैं। तो ये चीज़ नहीं करनी है। इसलिए आज का ये पूरा किस्सा मैंने डिटेल में बताया, क्योंकि ये किसी और की स्टोरी नहीं है, ये खुद आपके गुरु की स्टोरी है, आपके मेंटोर की स्टोरी है, जो मैंने खुद फेस की दोस्तों। आ, एक चीज़ और दोस्तों, मैं ये स्टोरी सिर्फ आपको बताने के लिए शेयर कर रहा हूँ, अदरवाइज़ मैं मेरी जी-, मेरे जीवन में बहुत खुश हूँ मेरी वाइफ के साथ, और इस इंसिडेंट का तो मैं शुक्रगुजार हूँ जिसकी वजह से आज मैं आप लोगों को law of attraction सिखा पा रहा हूँ। तो बस दोस्तों आज, आज के वीडियो में यही चीज़ है जो मैं आपको सिखाना चाहता हूँ, समझाना चाहता हूँ, और आप ये गलती ना करें ऐसी उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो के बाद आप ये गलती नहीं करेंगे। बस दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है, मेरी बात पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं पसंद आई है तो डिसलाइक कर दीजिए, लेकिन कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा क्या पसंद नहीं आया है। अगले वीडियो में मैं उसे ज़रूर से इंप्रूव करूंगा। और जो भी श्रोतागण दर्शकगण मुझे पहली बार देख रहे हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं, अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो मैं लाता रहता हूं ताकि आपकी ज़िंदगी बेहतर नहीं खूबसूरत बन सके। So this is Rishabh Gautam, your mentor, your guru, signing off. आपको मिलूंगा मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत एंड जय श्री कृष्ण।